चले आइए सिवान शहर स्थित डीएवी कॉलेज मोड़ के निकट महाकाल कंप्यूटर्स में नामांकन प्रक्रिया जारी है। अधिक जानकारी के लिए कॉल करें सात शून्य शून्य उनचास पचहत्तर आठ सौ तिरासी पर।
इस वक्त की बड़ी खबर सिवान से आ रही है, जहां DM अमित कुमार पांडे ने कोविड 19 संक्रमण को रोकने के लिए सभी प्रतिष्ठानों और व्यवसायियों के लिए एक फिर से दिशा निर्देश जारी किया है। यह दिशा निर्देश 6 सितंबर 2020 तक लागू रहेगा। अनलॉक थ्री के अंतर्गत सभी व्यापारिक एवं निजी प्रतिष्ठानों के लिए दुकान खोलने के लिए दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। DM अमित कुमार पांडे ने जो दिशा निर्देश जारी किया है, अनलॉक अवधि में सभी व्यापारिक एवं निजी प्रतिष्ठान से संबंधित सभी दुकान सोमवार से शनिवार तक 10 बजे सुबह से 6 बजे शाम तक खोली जाएंगी। फिर से आपको बता दें, सभी व्यापारिक एवं निजी प्रतिष्ठान से संबंधित सभी दुकान सोमवार से शनिवार तक 10 बजे सुबह से शाम 6 बजे तक खोली जाएंगी। यानी कि रविवार को सभी व्यापारिक एवं निजी प्रतिष्ठान की दुकानें पूर्णतः बंद रहेगी। ये नया दिशा निर्देश DM अमित कुमार पांडे द्वारा जारी किया गया है, जिसमें रविवार को सभी दुकानें बंद रहेगी। अनलॉक की अवधि में जिला, अनुमंडल, प्रखंड मुख्यालयों में सब्जी, मांस तथा मछली की दुकानें प्रतिदिन सुबह छः बजे से ग्यारह बजे तक एवं शाम चार बजे से शाम साढ़े छः बजे तक खोली जाएंगी। आपको फिर से बता दें, सब्जी, मांस तथा मछली की दुकानें सुबह छः बजे से ग्यारह बजे तक और शाम चार बजे से साढ़े छः बजे तक खोली जाएगी। इस दौरान सोशल डिस्टेंसिंग और मास्क का अनिवार्यता के साथ प्रयोग करना है। दवा की जो दुकानें हैं वो प्रतिदिन सुबह छः बजे से रात दस बजे तक खुलेंगी। डेयरी, किराना दुकान, आवश्यक वस्तुओं से संबंधित दुकान प्रतिदिन दस बजे से शाम छः बजे तक खोली जाएंगी। यानी कि डेयरी यानी दूध की दुकान, किराना दुकान और आवश्यक वस्तुओं से संबंधित जो दुकानें हैं वो प्रतिदिन दस बजे से शाम छः बजे तक खोली जाएंगी। और इसके अलावा जो भी निजी प्रतिष्ठान है, सभी व्यापारिक दुकान है, यानी कि सभी दुकान सोमवार से शनिवार तक खोले जाएंगे। रविवार को सभी व्यापारिक एवं निजी प्रतिष्ठान पूर्णतः बंद रहेंगे। DM अमित कुमार पांडे ने ये फिर से दिशा निर्देश जारी किया है। 29 अगस्त को ये दिशा निर्देश जारी किया है। और सबसे अहम बात ये है कि सभी दुकानदारों को सोशल डिस्टेंसिंग और मास्क का प्रयोग किया जाना अत्यंत अनिवार्य होगा। किसी भी दुकानदार द्वारा अगर निर्देश का पालन नहीं किया जाएगा तो संबंधित दुकान को तत्काल सील करने का आदेश DM ने दिया है। तो सबसे बड़ी चीज़ है कि आप अगर दुकान खोलते हैं तो सोशल डिस्टेंसिंग और मास्क का उपयोग ज़रूर करें, अन्यथा निरीक्षण के दौरान अगर आप पकड़े जाते हैं तो आपकी दुकान को सील कर दिया जाएगा।